दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आपको पता होगा दोस्तों, अमेरिका में जो चुनाव हो रहे हैं, जो बाइडन और ट्रंप दोनों में राष्ट्रपति बनने की रेस लगी हुई है और लगता है कि जो बाइडन राष्ट्रपति बन जाएंगे। और इसे Pakistani media में कुछ दिनों से काफ़ी सेलिब्रेट किया जा रहा है और इंडियन मीडिया में जो डोनाल्ड ट्रंप को सपोर्ट किया जा रहा है, ये सब आपको पता होगा। लेकिन Pakistani media ने फाइनली एक्सेप्ट कर लिया है कि पाकिस्तान को कोई भी फ़ायदा नहीं होने वाला है, डोनाल्ड ट्रंप बने या जो बाइडन। अमेरिका India का पार्टनर है, पार्टनर रहेगा, पेंटागन जो कहेगा वो होगा। तो Pakistani media ने फाइनली एक्सेप्ट कर लिया है कि कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है भारत को, वहाँ पर कोई बने। और यहाँ पर जो सोशल मीडिया में पाकिस्तानी, जो आपको पता है पाकिस्तानी सोशल मीडिया में जो काफ़ी सेलिब्रेट किया जा रहा है, जो बाइडन बनेगा तो ये हो जाएगा, कश्मीर ऐसा हो जाएगा, ये वो पाकिस्तान पा, तो यहाँ पर पाकिस्तानी पैनलिस्ट ने सीधा क्लियरली बोल दिया है कि पाकिस्तानी पाकिस्तानी गवर्नमेंट और आर्मी ने अपने सारे अंडे चाइना की बॉल में डाल दिए हैं, चाइना की गोद में बैठा हुआ है, कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो की ओर बढ़ते हैं।
538 के इलेक्टोरल कॉलेज में से 270 इलेक्टोरल वोट जो हैं वो दरकार हैं और इस वक्त के नताइज के मुताबिक जो बाइडन को वाज़ेह बरतरी हासिल है और वो जीत से सिर्फ छः वोटों की दूरी पर हैं और ये बात तकरीबन वाज़ेह हो गई है कि अमेरिका के नए सदर जो हैं वो जो बाइडन होंगे।
उनकी इस खित्ते के लिए पॉलिसीज़ क्या होंगी, पाकिस्तान और भारत में से उनका झुकाव किसकी जानिब होगा और क्या जो बाइडन चीन के साथ अपने ताल्लुकात में बेहतरी ला पाएंगे, इस हवाले से हम बात करेंगे। हमारे साथ इस वक्त मौजूद है मौजूद है मारूफ तजज़ियाकार जनाब इम्तियाज़ गुल साहब। अस्सलाम वालेकुम इम्तियाज़ साहब।
मुबारक हो आपको।
अच्छा सर, आपको भी मुबारकबाद दे दें। Were you supporting Joe Joe Biden?
मैं किसी को भी सपोर्ट नहीं कर रहा था।
नहीं तो आप हमें मुबारकबाद दे रहे हैं, इसका मतलब है आप कह रहे हैं हम उन्हें सपोर्ट कर रहे थे।
आप बहुत खुश हो रहे थे, परसों से मैं देख रहा था।
<laughs> अच्छा, वैसे खुशी जो है लेकिन हाँ, लेकिन जिस चीज़ पे इम्तियाज़ गुल साहब का तजज़िया बड़ा पर्टिनेंट होगा कि क्या हमें खुश होना चाहिए या हम गलत तो कहीं खुश नहीं हो रहे बाइडन के लिए?
यार ये तो खुशी तो बाद में पता चलेगी कि हमें खुश होना भी चाहिए या नहीं।
हमें खुश बिल्कुल नहीं होना चाहिए आ, क्योंकि हमारी तकदीर चीन के साथ लिख दी गई है, वो वाइट हाउस में भी नोट हो गई है, स्टेट डिपार्टमेंट में भी उन्हें मालूम है कि हमने अपना किबला जो है चुन लिया हुआ है और उस वजह से पाकिस्तान के लिए आप बड़ी महारत चाहिए होगी अमेरिका के साथ ताल्लुकात को एक मुतवाज़न अंदाज में चलाने के लिए।
अच्छा, लेकिन इमरान खान साहब की अगर हम इक्वेशन देखें तो ट्रंप के साथ तो बेहतर थी और खान साहब का जो वहाँ पर टूर भी था उसमें भी ट्रंप बड़ा साथ साथ वो कहा था, जा रहा था ना कि उन इलाकों में भी वाइट हाउस के लेकर उनको फिरा जहाँ पर कोई नहीं जा, जाता था, तो इमरान खान साहब के साथ उसकी इक्वेशन तो बड़ी अच्छी थी, बाइडन के साथ नहीं हो सकेगी क्या अच्छी इक्वेशन?
देखिए, ट्रंप साहब बड़े लाउबाली किस्म के गैर रिवायती सियासतदान थे। उनको कोई पसंद आ गया तो बस उसको उसकी तारीफ़ में वो ज़मीन आसमान के कलाबे मिला देते थे। आ, अब वो गालिबन नहीं होंगे वाइट हाउस में। और एक रिवायती सियासतदान हैं, बड़े नफीस मंझे हुए, लेकिन हमें जहन में रखना चाहिए कि बैनुल अक़वामी ताल्लुकात में और ख़ास तौर पे वो ताल्लुकात जो डिफ़ाइन होते हैं जियो स्ट्रेटिजिक कंसिडरेशन की वजह से, जहाँ पे मतलब आपको कई मुल्कों की इत्तेहादों की सियासत कार फरमा होती है, वहाँ पे शख्सी ताल्लुकात कोई बहुत ज़्यादा अहमियत नहीं रखते हैं।
अच्छा।
अमेरिका की इंतज़ामिया, अमेरिका की इस्टेब्लिशमेंट, उन्होंने तमाम इदारों ने मिल के अपना एक निचोड़ निकालना होता है किसी भी मुल्क के साथ ताल्लुकात का, और वो निचोड़ जाता है सदर के जहन में और उसी की बुनियाद पे वो मुतल्लिका मुल्क के साथ ताल्लुकात उस्तवार करता है या उसके रहनुमाओं के साथ। तो हमें अंदरून खाना बहुत सारे मामलात जो अपने हैं उनको मज़ीद बेहतर करना चाहिए और कोई बहुत ज़्यादा उम्मीद हमें नहीं रखनी चाहिए अपने मशरकी हमसाए से भी, उनके साथ भी ताल्लुकात ठीक नहीं है। अब उनको शायद मज़ीद बढ़ावा मिलेगा क्योंकि रिवायती तौर पे डेमोक्रेट जो हैं वो भारत के काफ़ी करीब रहे हैं।
हम्म।
आपको मालूम है कि ओबामा दो दफ़ा भारत का उन्होंने दौरा किया, पाकिस्तान वो नहीं आए।
जी।
नहीं आए, बिल्कुल।
तो एक जो रिवायती हरी इत्तेहादी हैं उनमें मज़ीद कुर्बत पैदा होगी और उस कुर्बत का मतलब है कि चूँकि चीन के साथ भी अमेरिका के ताल्लुकात की नौइयत वो डिफ़ाइन हो चुकी है, इन्हें उसको एक मुखालिफ के तौर पे, एक एक एडवर्सरी के तौर पे देखा जाता है।
तो दोस्तों आपने वीडियो देखा, वीडियो देखकर आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा कि पाकिस्तान को अब समझ में आ गया है कि अमेरिका में जो election होने वाले हैं उसमें चाहे डोनाल्ड ट्रंप जीते या जो बाइडन जीते, कोई भी फ़र्क नहीं पड़ेगा INDIA को और पाकिस्तान का कोई भी फ़ायदा नहीं होगा। दोस्तों अगर आप इसी तरह के वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, आपको इसी तरीके के वीडियो मिलते।